रिजल्ट जरूर दे रहे हैं, लेकिन मात्र सैंतालीस सौ पदों पर ही दे रहे हैं। जबकि हकीकत क्या है कि एक लाख दस हजार की जो बहाली थी उसमें मात्र नब्बे हजार छात्रों ने ज्वाइन किया। उसके बाद कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे, कई सारे परीक्षार्थी ऐसे थे जिनका डॉक्यूमेंट में कमी पाया गया और वहाँ के जिला शिक्षा पदाधिकारी ने एक सर्कुलर जारी करके कई छात्रों को बाहर किया। तो इन तमाम पदों को जो अनएलिजिबल हो गए और जो कई जगह ज्वाइनिंग किए थे, इन सबको जोड़ करके।
दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग मतलब बीपीएससी के माध्यम से एक बड़ी अपडेट आ रही है अभी कि परीक्षा जो आपको दूसरा चरण होना है बीपीएससी का, उसका एडमिट कार्ड आज जारी किया जाएगा। जी हाँ, एडमिट कार्ड आपको ई एडमिट कार्ड आज जारी किया जाएगा। आपके जानकारी के लिए बता दें कि कुल 38 जिले में से 28 जिलों में ही सेंटर दिया जाएगा, क्योंकि आपको बता दें उचित व्यवस्था नहीं होने के कारण 10 जिले में सेंटर की कटौती कर दी गई है। आपको बता दें कि 10 जिला कौन-कौन सा है जिसमें आपकी सेंटर नहीं पड़ेगी, उसमें आते हैं अरवल, शिवहर, शेखपुरा, भभुआ, किशनगंज, अररिया, मधेपुर और सुपौल शामिल हैं। इसके अलावा 28 डिस्ट्रिक्ट में आपका कहीं भी सेंटर पड़ सकता है। साथियों, आपको बता दें एडमिट कार्ड आज देर रात बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको देखने को मिल सकता है। वहां से अपना आप ई एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे, उसके बाद उसमें आपका सेंटर नेम और एग्जाम डेट भी लिखा रहेगा। इसके अलावा कुछ अन्य खबरें हैं जो बीपीएससी के दूसरे चरण को लेकर है। साथियों, अभी हम इसी वीडियो में बात करेंगे। आज आपको पता होगा कि पिछले दिन गुरुवार को शिक्षा विभाग और बीपीएससी का बैठक था। इसमें supplementary result को लेकर पूर्ण रूपेण बात किया गया कि कब तक आखिर supplementary result आएगा, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। और साथ में एनआईओएस डीएलएड वाले अभ्यर्थी को क्या supplementary result से वंचित रखा जाएगा, हम इस पर विशेष चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, थोड़ा सा देखिए वीडियो को। दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का सेंटर प्रदेश में 38 में से 28 जिलों में होगा, ये बात आपने देखा अभी। उसके बाद है 7 दिसंबर से 16 दिसंबर तक चलने वाली परीक्षा में अलग-अलग दिन, अ, परीक्षा केंद्र की संख्या अलग-अलग होगी, मतलब कभी कम तो कभी ज़्यादा हो सकती है अभ्यर्थियों के अनुसार। मध्य विद्यालय के शिक्षक अभ्यर्थियों की संख्या सर्वाधिक है। वास्तव में बहुत से अ, अधिक फॉर्म जो फिलअप हुए हैं वह सिक्स टू एट में हुए हैं। इसके कारण अन्य सभी शिक्षक श्रेणी की परीक्षा जहां केवल एक दिन में ली जाएगी, वहां मध्य विद्यालय मतलब सिक्स टू एट की परीक्षा के, अ, के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए दो दिन परीक्षा होगी। मतलब आपको बता दें साथियों, सिक्स टू एट के अभ्यर्थियों के लिए दो दिन परीक्षा का डेट रखा जाएगा, क्योंकि उसमें अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा है। हालांकि आपको पता होगा कि पिछले बार जब BPSC TRE 1 की एग्जाम हुई थी, जिसमें 1 टू 5 में अभ्यर्थियों की संख्या बहुत ही ज़्यादा थी, उसमें उसको दो पाली में कर दिया गया, एक पाली में लड़का एक पाली में लड़की। ऐसे में अभ्यर्थियों की संख्या दो भागों में बट गया और एग्जाम लेने में भी आसान हुआ। इसी प्रकार इस बार भी होगा। हो सकता है कि पहले दिन लड़का का एग्जाम हो जाए और दूसरे दिन लड़की का एग्जाम हो जाए, जैसा बीपीएससी पहले से करती आ रही है। इसके दौरान परीक्षा केंद्र की संख्या भी सर्वाधिक होगी। पहले दिन 9 दिसंबर को परीक्षा केंद्रों की संख्या सबसे अधिक होगी। इस दिन गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय की परीक्षा प्रदेश के 28 जिलों में 28 जिलों के छह सौ बासठ केंद्र पर होगी। 10 दिसंबर को मध्य विद्यालय के अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत और उर्दू विषय की परीक्षा होगी, जिसमें पाँच सौ बावन केंद्र बनाए गए हैं। 7 सितंबर को संख्या सबसे अधिक होगी, है ना, और केवल पटना में केंद्र होगा। साथियों आगे बात कर लेते हैं। आपको मैंने अभी बताया कि देर रात आज आपको शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के लिए ई एडमिट कार्ड शुक्रवार देर रात अपलोड होने की संभावना है। शिक्षक अभ्यर्थी शनिवार से ई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। मतलब साथियों आज अपलोड हो जाएगा और कल यानी शनिवार को आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, जैसा कि विभाग से सूचना आई है। साथियों इसके अलावा हम बात कर लेते हैं कि आपको पता होगा कि पहला चरण का जो एग्जाम होता है BPSC TRE phase 1, इसमें सैंतालीस सौ शिक्षक अभ्यर्थियों का पूरक रिजल्ट मतलब supplementary result या कहे तो सेकंड मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा। इस सेकंड मेरिट लिस्ट में कितने अभ्यर्थी शामिल होंगे उसमें टोटल सैंतालीस सौ पद बताया जा रहा है। साथियों आपके जानकारी के लिए बता दें, यह सैंतालीस सौ पद वह पद है जिसमें प्राइमरी, उसके बाद नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ में तीनों में रिजल्ट हुआ था या इसमें से किसी दो में रिजल्ट हुआ था, उन अभ्यर्थियों को किसी एक पर, पद पर बहाल होना था, वही सीट जो बचा है उसी पद पर supplementary result आएगा। और आपके जानकारी के लिए बता दें, जो अभ्यर्थी ज्वाइनिंग नहीं लिए हैं उसका सीट जो वैकेंट रह जाएगा उस पर supplementary result नहीं दिया जाएगा, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया। साथियों यह ऐसा क्यों किया जा, किया जा रहा है यह मुझे भी नहीं पता है, लेकिन विभाग को सूचना चाहिए कि जो अभ्यर्थी ज्वाइनिंग नहीं लिए हैं उस पर भी supplementary result दिया जाना चाहिए। केवल सैंतालीस सौ पद पर supplementary result देना यह कहीं ना कहीं विभाग की गलती है, क्योंकि साथियों आपको पता होगा कि टोटल अट्ठासी हज़ार पद ही केवल अभी तक है ना भरे हैं नियुक्ति को लेकर, और टोटल बत्तीस हज़ार सीट अभी खाली है। जो भी सीट बत्तीस हज़ार खाली है उस पूरा पर supplementary result दिया जाना चाहिए था, लेकिन अभी विभाग से जो सूचना निकल के आ रही है केवल सैंतालीस सौ पद, चार हज़ार सात सौ जो कि बहुत ही कम पद है साथियों supplementary result के लिए। इसमें आपको बता दें जिसमें जिसका cut off मार्क पर है या डेट ऑफ बर्थ वाइज छट गए हैं उसको होने की अधिक चांस बनती है। एक मार्क कम है तो आप आशा लगा कर रख सकते हैं, नहीं तो अगर आपका दो या तीन है तो बिल्कुल मैं कहता हूं कि वन टू फाइव में निश्चित इतना कम cut off जाने के कारण चांस नहीं बनेगी। साथियों मैं आशा करता हूं कि आप सभी बात समझ गए होंगे और साथ में चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। साथियों, आपको बता दें एक ज़रूरी सूचना कि यह जो पे-, पेपर कटिंग और आपको एग्जाम का अभी शेड्यूल पता होगा कि एग्जाम होना है, सारा pdf के साथ साथ जितना पेपर कटिंग होता है, स्क्रीनशॉट होता है, जो कि एग्जाम को लेकर इंपॉर्टेंट होता है, विभाग को लेकर इंपॉर्टेंट होता है, वह सारा बात के लिए एक टेलीग्राम चैनल बनाया गया है, whatsapp group बनाया गया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर जाकर आप जरूर ज्वाइन होकर रहिए, जिससे कि आपको इस प्रकार का सुविधा पहले ही मिल जाए। साथियों, हम इसको पढ़ लेते हैं। बीपीएससी जल्द ही प्रथम चरण की परीक्षा के आधार पर सैंतालीस सौ शिक्षकों का supplementary result जारी करेगा। बिहार लोक सेवा आयोग ने 7 सितंबर से होने वाली दूसरे चरण की, अ, अध्यापक नियुक्ति परीक्षा, अ, से पहले, मतलब 7 तारीख से जो एग्जाम स्टार्ट होगी उससे पहले ही आपका supplementary result आ जाएगा। गुरुवार को बीपीएससी और शिक्षा विभाग के अधिकारियों के बीच हुई बैठक में यह बात सामने आई है कि जानकारी के मुताबिक सैंतालीस सौ ऐसे अभ्यर्थी की सूची शिक्षा विभाग ने भेजी है जो दो या, आ, दो से अधिक पदों पर सफल हुए हैं। आ, उनके द्वारा स्वेच्छा से एक पद ग्रहण करने के बाद, अ, जो रिक्त पद बचती है वह सैंतालीस सौ है और इसी प्रतीक्षा सूची, अ, में या वेटिंग लिस्ट कह सकते हैं शामिल अभ्यर्थियों का परिणाम, अ, मांगा है। सूत्र बताते हैं कि कक्षा 1 से 5 और कक्षा 9 से 10 में अधिक supplementary result जारी किया जाएगा। साथियों, 1 टू 5 और 9 टेंथ में अधिक supplementary result आने की चांस बन रही है, लेकिन यहीं इलेवन ट्वेल्थ का बात करें, इलेवन ट्वेल्थ में कम। इसके पीछे का रीज़न आपको पता होगा कि इलेवन ट्वेल्थ में अभ्यर्थी ही कम थे। आपको हम डाटा थोड़ा सा बता दें, इलेवन ट्वेल्थ में टोटल जो सीट खाली बच रहा है वह 33,901। इसमें ऐसे, यह ऐसे सीट हैं जिसपे विद्यार्थी बहुत ही कम है, स्टूडेंट बहुत ही कम है, अधिक अब स्टूडेंट का बहाली हो चुका है। फिर भी, अ, जो भी, अ, अभ्यर्थी बचे हैं थोड़े से मेरिट को लेकर इलेवन ट्वेल्थ में उसको निश्चित होने की चांस बनती है। और इसके अलावा जो भी सीट वैकेंट रह जाएगा, अभ्यर्थी नहीं मिलेगा, वह सीट बीपीएससी फेज 3 या तृतीय चरण में जोड़ा जाएगा, ऐसा विभाग की ओर से सूचना दिया गया है। साथियों, वीडियो में अभी तक बने हैं तो thanks for watching. हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथियों, आपका सपोर्ट ही हमारे, हमें मोटिवेशन, मोटिवेशन देता है। तो चलिए साथियों, आज के वीडियो में यहीं पर हम।